Share market, share bazar, stock market, stock exchange, ये सभी एक ही जगह के नाम है जहां पर लिस्टेड कंपनीज के शेयर खरीदे और बेचे जाते हैं। हमारे देश में काफ़ी सारे स्टॉक एक्सचेंज थे, लेकिन अभी नेशनल लेवल के सिर्फ दो ही स्टॉक एक्सचेंज है, एक बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज यानी बीएसई और एक नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी एनएसई। स्टॉक एक्सचेंज को सेबी कंट्रोल करता है, जो कि एक सरकारी ऑर्गेनाइजेशन है। कोई भी कंपनी जब बनती है तो उसमें बहुत सारा पैसा लगता है, जो कि एक ही आदमी नहीं लगाता, बल्कि वो उस कंपनी के शेयर्स कर देता है, काफ़ी सारे हिस्से कर देता है और उस कंपनी को स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट कर देता है, जिससे कोई भी पर्सन उस कंपनी के शेयर्स यानी हिस्से खरीद सकता है और उस कंपनी का पार्टनर बन सकता है। अगर वो कंपनी अच्छा करती है, बेनिफिट में रहती है, तो जितने लोगों ने भी उसके शेयर्स को परचेस किया था वो भी फायदे में रहते हैं। और अगर वो कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं करती, लॉस में चली जाती है, तो जितने लोगों ने भी उसके शेयर्स परचेस किए थे उनको भी लॉस होता है। इसको आप एक एग्जांपल से समझिए, जैसे कि रिलायंस इंडस्ट्रीज के एक शेयर का प्राइस आज की डेट में है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ और मान लीजिए आपने दो शेयर परचेस कर लिए थ्री थाउजेंड रुपीज़ में। अब आपके शेयर परचेस करने के बाद अगर मार्केट अच्छा रहता है, वो कंपनी अच्छा परफॉर्म करती है, तो उसके शेयर का प्राइस भी बढ़ जाएगा, वो फिफ्टीन हंड्रेड से सिक्सटीन हंड्रेड, सेवनटीन हंड्रेड, एटीन हंड्रेड हो जाएगा। अब जैसे ही उस कंपनी के शेयर्स का प्राइस बढ़ेगा तो आपके पास जो शेयर है जो आपने खरीदा हुआ है उसका प्राइस भी बढ़ जाएगा। मान लीजिए फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ में आपने उस शेयर को खरीदा था, अब उसका प्राइस एटीन हंड्रेड हो गया है, तो आप एटीन हंड्रेड में जब उसको बेचेंगे तो आपको सीधे सीधे यहाँ पर थ्री हंड्रेड रुपीज़ का फायदा हो जाएगा। लेकिन अगर आपके शेयर परचेज करने के बाद कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं करती है, मार्केट क्रैश हो जाता है, तो इससे उस कंपनी के शेयर्स की वैल्यू गिर जाएगी। आपने जो फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ में परचेस किया था उसका प्राइस थर्टीन, फोर्टीन, ट्वेल्व या फिर वन थाउजेंड रुपीज़ भी हो सकता है। तो ऐसे में अगर आप उसको सेल करेंगे तो आपको लॉस होगा। तो इस तरीके से share market में पैसे कमाए जाते हैं कि अगर शेयर की वैल्यू बढ़ जाती है तो इससे आपको फायदा होता है और अगर शेयर की वैल्यू घट जाती है तो इससे आपको लॉस होता है। अब यहाँ तक ये तो आप समझ गए होंगे कि share market क्या होता है, share market में पैसे कैसे कमाए जाते हैं। अब बात आती है कि आपको शुरुआत कहाँ से करनी है, मतलब कि आपको क्या करना होगा share market में इन्वेस्ट करने के लिए, शेयर्स खरीदने और बेचने के लिए। जब भी आप कोई शेयर परचेज करते हैं तो उसे रखने के लिए आपके पास एक अकाउंट होना चाहिए। उसको आप अपने सेविंग या करंट अकाउंट में होल्ड नहीं कर सकते, बल्कि उसके लिए एक स्पेशल अकाउंट लगता है जिसको कहा जाता है demat account. जितने भी आप शेयर्स परचेज करते हैं वो सब आपके demat account में ही होल्ड होते हैं और वहीं से आप उनको सेल कर सकते हैं। पहले के टाइम में share market में इन्वेस्ट करना काफी मुश्किल होता था। जो भी आप शेयर परचेस करते थे वो प्रिंट होकर आपके पास आता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब आप सिर्फ मोबाइल फोन से बिना कहीं जाए एक demat account ओपन कर सकते हैं और उसमें आप शेयर्स को बाई कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं और शेयर्स की रिसर्च कर सकते हैं, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। सो आज की इस video में मैं आपको डिटेल्स में लाइव दिखाने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल फोन से या कंप्यूटर पर एक demat account कैसे ओपन कर सकते हैं और कैसे आप उसमें शेयर खरीदेंगे, कैसे शेयर बेचेंगे और कैसे आप शेयर की रिसर्च करेंगे कि कौन सा शेयर खरीदना आपके लिए सही रहेगा, किसमें आपको बेनिफिट होगा और आप लॉस से कैसे बच सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम एक demat account ओपन करेंगे, जिसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा, जो कि आप अपने कंप्यूटर और मोबाइल फोन दोनों पर ओपन कर सकते हैं। यहां पर आपको एक मोबाइल नंबर डालना है और इसके बाद कंटिन्यू करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, आप यहां पर वो ओटीपी डालेंगे और कंफर्म करेंगे। अब यहां पर आपको अपना फुल नेम डालना है और एक ईमेल आईडी डालनी है। इसके बाद आपको कंटिन्यू करना है। आपकी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी आप यहां डालेंगे। अगर आपके पास ओटीपी नहीं आता है तो आप यहां रिसेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे, दोबारा से ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा आपकी इसी ईमेल आईडी पर। इस तरह से आपके पास एक ईमेल आ जाएगा। यहां पर देखिए ये है ओटीपी, इसको आप यहां से कॉपी कर लीजिए और यहां पर पेस्ट करेंगे। इसके बाद कंटिन्यू करेंगे। अब यहां पर आपको अपना पैन नंबर डालना होगा। यहां पर आप डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, जो कि आप यहां कैलेंडर से चूज कर सकते हैं। जो भी आपके पैन कार्ड पर लिखी हुई है आपको वही यहां पर डालनी है। इसके बाद आपको यहां कंफर्म पर क्लिक करना है। एक बार आपको सही तरीके से चेक कर लेना है, क्योंकि पैन नंबर आप बाद में चेंज नहीं कर सकते। इसके बाद आप कंटिन्यू करेंगे। अब यहां पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, इक्विटी और कमोडिटी। अगर आपको सिर्फ share market में इन्वेस्ट करना है तो आप इक्विटी चूज करेंगे, लेकिन अगर आपको कमोडिटी में भी इन्वेस्ट करना है, जिसके बारे में नेक्स्ट वीडियोस में मैं आपको बताता रहूंगा, तो आप यहां कमोडिटी भी चूज कर लीजिए। इक्विटी के लिए टू हंड्रेड रुपीज पे करने होंगे और कमोडिटी के लिए आपको वन हंड्रेड रुपीज पे करने होंगे। टोटल आपको थ्री हंड्रेड रुपीज यहां पर अकाउंट ओपनिंग चार्ज देना होगा। तो यहां पर आप इन सबको टिक कर दीजिए और इसके बाद पेमेंट करने के लिए दो ऑप्शन है, या तो आप यूपीआई से कर सकते हैं, यहां पर आप अपनी यूपीआई आईडी डालेंगे और आप फोन पे, गूगल पे किसी भी तरीके से कर सकते हैं, या फिर आप यहां पर इंटरनेट बैंकिंग चूज करेंगे और पे एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। यहां पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, आप अपने कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग से पे कर सकते हैं, या फिर आप वॉलेट से भी यहां पर पे कर सकते हैं। चलिए हम यहां पर इंटरनेट बैंकिंग वाला ऑप्शन चूज करेंगे। इंटरनेट बैंकिंग में यहां पर हम एचडीएफसी बैंक की नेट बैंकिंग चूज कर लेते हैं, पे पर क्लिक करेंगे। यहां पर थ्री हंड्रेड रुपीज पे करना है, कंफर्म कर देंगे। पेमेंट करने के बाद यहां पर आपको अपनी बैंक डिटेल्स देनी होगी। सबसे पहले यहां पर आप अपना आईएफएससी कोड डालेंगे। एचडीएफसी कोड डालते ही यहां पर ब्रांच का पूरा एड्रेस आ जाएगा और साथ ही एमआईसीएस कोड भी आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है और यहाँ पर कंफर्म करना है, मतलब दोबारा से अपना बैंक अकाउंट नंबर एंटर कर देना है। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको अपनी कुछ बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन देनी होगी, जैसे कि यहाँ पर आप अपनी मदर का फर्स्ट नेम डालेंगे, यहाँ पर लास्ट नेम डाल देंगे, यहाँ पर मैरिटल स्टेटस डाल देंगे, आप सिंगल हैं या मैरिड। यहाँ पर ऑक्यूपेशन चूज कर लेंगे, आप काम क्या करते हैं। यहाँ पर कमोडिटी ट्रेड क्लासिफिकेशन चूज कर लेंगे, जिसमें हम अदर चूज कर लेते हैं। ट्रेडिंग एक्सपीरियंस आपका कैसा है, आप न्यू हैं या आपको पहले से कोई एक्सपीरियंस है, जैसे कि हम न्यू चूज कर लेते हैं। एनुअल इनकम कितनी है वो आप यहाँ से चूज कर लेंगे। क्या आपको कभी पॉलिटिकली एक्सपोज किया गया है, इसमें हम नो कर देते हैं। इसके बाद यहाँ इन सभी टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पर आपको एक पेज लेना है, इस तरह से आप एक ब्लैंक पेज लेंगे और उस पर आप ये कोड लिखेंगे जो भी यहाँ पर शो हो रहा होगा, जैसे कि हमारे केस में है 2490। इसके बाद आप इस तरीके से इस पेज को होल्ड करेंगे और यहाँ पर आप अपना एक फोटो क्लिक करेंगे इस तरीके से। यहाँ पर देखिए सैंपल दिया गया है। इस तरीके से यहाँ पर आपको फोटो लेना है और कैप्चर पर क्लिक कर देना है, तो यहाँ पर ये इमेज कैप्चर हो जाएगी। अगर आपको लगता है कि इमेज सही तरीके से कैप्चर नहीं हुई तो आप यहाँ रेडो पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप सही तरीके से एडजस्ट करेंगे, यहाँ पर नंबर और आपकी इमेज क्लियर आनी चाहिए। इसके बाद आप कैप्चर पर क्लिक कर देंगे। जैसे कि यहाँ पर देखिए अभी ये क्लियर है तो हम यहाँ सेव पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप यहाँ पर इक्विटी और कमोडिटी दोनों फॉर्म्स को यहाँ पर डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद आपको इनके ऊपर साइन करना है और साइन करने के बाद आप इनको पोस्ट कर देंगे Zerodha के एड्रेस पर। लेकिन अगर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है तब आपको ये प्रोसेस करने की जरूरत नहीं है, आप सीधे यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे। अगर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप किसी भी आधार सेंटर पर जाकर अपने आधार कार्ड के साथ पहले मोबाइल नंबर लिंक करा लीजिए। अब यहाँ पर आपको तीन डॉक्यूमेंट्स देने होंगे। सबसे पहले आपको बैंक का एक प्रूफ देना होगा, जिसमें आप एक कैंसिल चेक या फिर अपना लेटेस्ट स्टेटमेंट दे सकते हैं। कैंसिल चेक के लिए आप एक चेक लेंगे, उस पर आप लिखेंगे कैंसिल, उसकी आप एक फोटो क्लिक करेंगे और उसको यहाँ पर अपलोड कर देंगे। लेकिन अगर आपके पास कैंसिल चेक नहीं है तो आप अपने बैंक का एक लेटेस्ट स्टेटमेंट निकालेंगे और उसको यहाँ पर आप अपलोड करेंगे। जैसे कि यहाँ पर हम इंटरनेट बैंकिंग से एक स्टेटमेंट निकाल लेते हैं। स्टेटमेंट निकालने के लिए यहाँ हम इंक्वायरी पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर डाउनलोड हिस्टोरिकल स्टेटमेंट पर क्लिक करेंगे। यहाँ से अकाउंट नंबर चूज कर लेंगे और यहाँ पर स्पेसिफिक पीरियड चूज कर लेंगे, कितने टाइम का स्टेटमेंट निकालना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम सिर्फ एक महीने का निकाल लेते हैं, इसमें हम यहाँ पर कल की डेट चूज कर लेते हैं। फॉर्मेट यहाँ पर हम पीडीएफ चूज कर लेंगे और डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर ये कैप्चा फिल कर देंगे और कंटिन्यू करेंगे।
तो यहाँ पर देखिए स्टेटमेंट डाउनलोड हो चुका है, इसको हम लॉग आउट कर देंगे। स्टेटमेंट अपलोड करने के लिए यहाँ चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, जहां पर भी स्टेटमेंट रखा हुआ है उसको सिलेक्ट करेंगे और ओपन करेंगे। स्टेटमेंट देखिए यहाँ पर अपलोड हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने करंट सिग्नेचर और पैन कार्ड की एक कॉपी अपलोड करनी होगी। आप एक पेज पर सिग्नेचर करेंगे, उसका एक फोटो क्लिक कर लेंगे इस तरीके से, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, जहां पर भी फोटो रखी हुई है आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे सिग्नेचर की और ओपन करेंगे तो यहाँ पर ये अपलोड हो जाएंगे। अब आपको पैन कार्ड की एक कॉपी अपलोड करनी होगी, चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, जहां पर भी पैन कार्ड का फोटो रखा हुआ है सिलेक्ट करके ओपन कर लीजिए, ये भी यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। इसके बाद आपको ई साइन करना होगा, जिसके लिए आप यहाँ ई साइन इक्विटी पर क्लिक करेंगे। एक न्यू टैब यहाँ पर ओपन हो जाएगी। इसके बाद आप यहाँ पर गूगल वाला ऑप्शन चूज कर लीजिए, यहाँ पर अकाउंट चूज कर लीजिए और इसके बाद यहाँ पर टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और प्रोसीड टू ई साइन पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर इसको एक्सेप्ट करेंगे, यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर डालकर सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ डाल देना है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका जो प्रोफाइल है वो सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। आपके सामने यहाँ पर पूरा फॉर्म आ जाएगा, आप इसको एक बार यहाँ पर रीड कर सकते हैं। यहाँ पर सभी डिटेल्स दी गई है, आप इस फॉर्म को यहाँ पर रीड कर लीजिए। इसके बाद आप नीचे आएंगे और यहाँ साइन नाउ पर क्लिक करेंगे। ई साइन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से वही पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप कंसेंट देंगे और यहाँ पर आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे। इसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी आप यहां पर डालेंगे। ओटीपी डालने के बाद आप यहां वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे, जिससे यहां पर आपका जो डॉक्यूमेंट है ये सक्सेसफुली साइन हो जाएगा और यहाँ पर जो विंडो है वो ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगी। Zerodha की तरफ से आपको कुछ ईमेल्स आएंगे, जैसे कि पहला ये है पेमेंट सक्सेसफुल होने का, और यहाँ पर दूसरा ये है अकाउंट ओपनिंग फॉर्म है इसके अंदर, और साथ ही यहाँ पर एक ईमेल आएगा कि आपके डॉक्यूमेंट को सक्सेसफुली साइन कर दिया गया है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये है आपका डॉक्यूमेंट, इसको आप यहाँ पर सेव करके रख लीजिए। अब आपने यहाँ पर पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद 24 से 48 आवर्स के अंदर अंदर आपके अकाउंट को एक्टिवेट कर दिया जाएगा। एक बार demat account एक्टिवेट हो जाने के बाद आपके पास काफी सारे ईमेल्स आएंगे। इसी में आपको एक ईमेल मिलेगा welcome to Zerodha, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक यूजर आईडी मिल जाएगी। ये आपकी यूजर आईडी रहेगी लॉगिन करने के लिए। आप यहाँ लॉगिन नाउ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको एक पासवर्ड सेट कर लेना है।
और पासवर्ड सेट करने के बाद आपको एक पिन सेट कर लेना है। जब भी आप लॉगिन करेंगे पहले आपको पासवर्ड डालना होगा और उसके बाद आपको पिन डालना होगा, तो ये डबल सिक्योरिटी के लिए है। तो एक बार जब आप पिन और पासवर्ड सेट कर लेंगे तो उसके बाद आप Zerodha की वेबसाइट पर आएंगे और यहाँ थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे, यहाँ काइट पर क्लिक करेंगे। अब आप इसका एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं जिसमें आप शेयर्स को बाई और सेल कर सकते हैं, या फिर आप सीधे यहाँ लॉग इन टू काइट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको यूजर आईडी डालना होगा, यहाँ पर पासवर्ड डालना होगा जो भी आप सेट करेंगे। इसके बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको पिन डालना होगा, जो भी पिन आपने सेट किया हुआ था, ये डबल सिक्योरिटी के लिए है। इसके बाद आप कंटिन्यू करेंगे तो आपके सामने आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर पहले आप डैशबोर्ड को थोड़ा समझ लीजिए। यहाँ पर आपको निफ्टी 50 का चार्ट मिल जाएगा जो टॉप 50 कंपनीज होती है। आप यहाँ पर इनका चार्ट देख सकते हैं, शेयर का प्राइस कहाँ जा रहा है, और साथ ही सेंसेक्स भी आपको मिल जाएगा, इसका चार्ट भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर ये है डैशबोर्ड, किसी भी टाइम आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपके इक्विटी में कितना फंड है जो आपने ऐड किया है यहाँ पर आ जाएगा। जैसे कि हमारे पास इस टाइम 1621 रुपीज़ है। ओपनिंग बैलेंस यहाँ पर आ जाएगा, कमोडिटी में जो भी बैलेंस होगा वो यहाँ पर शो हो जाएगा। नीचे आपने जितने भी शेयर्स होल्ड किए हुए होंगे उनकी डिटेल्स आ जाएगी। जैसे कि फिलहाल हमारे पास एक शेयर है और उसमें प्रॉफिट लॉस यहाँ पर शो हो जाएगा। जैसे कि अभी हम नौ रुपए के लॉस में चल रहे हैं और यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी। इस शेयर को हमने परचेज किया था 1562 रुपीज में और अभी इसका प्राइस है 1552 रुपीज। नीचे यहाँ पर मार्केट का ओवरव्यू आ जाएगा। इसके बाद यहाँ ऑर्डर्स पर आप क्लिक करेंगे तो जितने भी आप ऑर्डर्स करेंगे वो यहाँ पर आ जाएंगे। जीटीटी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने जो ट्रिगर्स आप क्रिएट करते हैं वो शो हो जाएंगे। होल्डिंग्स पर क्लिक करेंगे तो जितने भी शेयर्स आपने होल्ड किए हुए हैं उनकी एक लिस्ट आ जाएगी। जैसे कि यहाँ पर हमने रिलायंस इंडस्ट्री का एक शेयर होल्ड किया हुआ है, यहीं पर आप लाइव उसका ग्राफ भी देख सकते हैं। पोजीशंस पर आप क्लिक करेंगे तो आप जितने भी नए शेयर्स परचेस करते हैं वो सब यहाँ पर आते हैं और नेक्स्ट डे वो होल्डिंग्स में चले जाते हैं। फंड्स पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अमाउंट ऐड कर सकते हैं। जिस कंपनी का भी आप शेयर परचेस करना चाहते हैं उसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे। जैसे कि यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ रिलायंस, तो रिलायंस जो है ये एनएसई यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बीएसई यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज दोनों पर ही लिस्टेड है। तो आपको हमेशा एनएसई यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज से ही परचेस करना चाहिए। तो सबसे पहले आप यहाँ प्लस आइकन पर क्लिक करके इसको यहाँ अपनी वॉचिंग लिस्ट में ऐड कर लेंगे। यहाँ पर 5 वॉचिंग लिस्ट है जिसमें आप अलग-अलग इंडस्ट्रीज के हिसाब से कंपनीज को लिस्ट कर सकते हैं वॉच करने के लिए, उनके ऊपर नजर रखने के लिए कि उनका क्या हाल चल रहा है। साथ ही यहाँ पर आपको चार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके आप उस कंपनी का चार्ट भी देख सकते हैं कि कब उसका शेयर ऊपर था और कब नीचे चला गया। इसी तरीके से यहाँ पर मैं एक और कंपनी सर्च कर लेता हूँ, सिप्ला एनएसई पर, इसको भी हम यहाँ पर ऐड कर लेते हैं। ये वॉचिंग लिस्ट है और ये काफी हेल्पफुल है यहाँ पर आप कंपनीज पर नजर रख सकते हैं। अब बात आती है कि आपको शेयर कैसे परचेस करना है। तो शेयर परचेस करने के लिए पहले आपको फंड ऐड करना होगा, जिसके लिए आप यहाँ फंड्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ ऐड फंड्स पर क्लिक करेंगे। तो मैंने पहले ही यहाँ पर फंड्स ऐड किए हुए हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे ऐड किया जाता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं टू हंड्रेड रुपीज़ ऐड कर लेता हूँ। आप यहाँ पर कितना भी ऐड कर सकते हैं। बैंक आपका यहाँ पर आ जाएगा। अगर आपने एक से ज़्यादा बैंक्स यहाँ अपने demat account में लिंक किए हुए हैं तो आप यहाँ से चूज कर लेंगे। नीचे आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, यूपीआई और नेट बैंकिंग। आप यूपीआई से भी यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं, जिसके लिए आप यूपीआई चूज करेंगे। यहाँ पर अपना यूपीआई एड्रेस डालेंगे और आपके एप्लीकेशन में कंटिन्यू करने के बाद एक नोटिफिकेशन आ जाएगा, आप उस पर क्लिक करके पेमेंट करेंगे तो यहाँ पर पेमेंट हो जाएगा। और दूसरा ऑप्शन है नेट बैंकिंग। नेट बैंकिंग आप चूज करेंगे, इसके बाद कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पर आप अपना यूजर आईडी पासवर्ड डालकर कंटिन्यू करेंगे। टू हंड्रेड रुपीज का आपको पेमेंट करना है, कंफर्म कर देंगे। आपके पास एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पर डालेंगे। ओटीपी डालने के बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका पेमेंट यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाएगा। आपको यहाँ पर क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं टू हंड्रेड रुपीज ऐड हो चुके हैं। अब यहाँ पर टोटल अमाउंट हो गया है एटीन हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपीज। आप यहाँ व्यू स्टेटमेंट पर क्लिक करके पूरा स्टेटमेंट भी देख सकते हैं। एक बार फंड ऐड करने के बाद आप यहाँ पर सर्च करेंगे जिस कंपनी के भी आप शेयर परचेज करना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने ऑलरेडी टू लिस्ट की हुई है, तो जैसे कि मुझे रिलायंस का एक शेयर परचेज करना है तो यहाँ पर मैं सर्च करूंगा रिलायंस, और पहले तो मैं यहाँ पर प्लस आइकन पर क्लिक करके इसको यहाँ पर ऐड कर लूंगा वॉचिंग लिस्ट में। इसके बाद हम यहाँ बाई पर क्लिक करेंगे। बाई पर क्लिक करने के बाद यहाँ सबसे पहले आ जाएगा इसका अमाउंट। इसका जो अमाउंट है फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी थ्री रुपीज है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एम आई एस और सी एन सी। एम आई एस ये इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए है, मतलब कि अगर आप आज ही शेयर को परचेस करेंगे और आज ही आप शाम में उसको सेल करेंगे तब आप एम आई एस वाला ऑप्शन चूज करेंगे। इसको कहा जाता है इंट्राडे ट्रेडिंग। दूसरा यहाँ पर सी एन सी है, अगर आप यहाँ शेयर को होल्ड करके रखना चाहते हैं तो आप सी एन सी चूज करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है मार्केट और लिमिट। मार्केट में क्या होगा कि जो भी इसका अभी प्राइस चल रहा है आप इसी प्राइस पर इसको बाई कर सकते हैं। और लिमिट अगर आप यहाँ पर चूज करेंगे तो फिर आपको यहाँ पर एक प्राइस डाल देना है जिस प्राइस पर भी इसको आप परचेस करना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने फिफ्टीन हंड्रेड डाल दिया तो इसका मतलब ये होगा कि जब भी इस शेयर का प्राइस फिफ्टीन हंड्रेड होगा तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर बाई हो जाएगा। चलिए हम मार्केट चूज करेंगे। इसके बाद यहाँ पर क्वांटिटी, आप कितने शेयर परचेस करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं फिलहाल एक डाल देता हूं। इसके बाद नीचे यहाँ पर दो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, सेट स्टॉप लॉस और सेट टारगेट। ये आपको लॉस से बचाने के लिए है। जैसे कि अगर आप सेट स्टॉप लॉस यहाँ पर चूज करेंगे तो यहाँ पर आप परसेंटेज डाल सकते हैं कि कितना लॉस आप यहाँ पर झेल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं डाल देता हूँ टू परसेंट, तो इसका मतलब ये होगा कि हम शेयर परचेज कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही टू परसेंट इसका प्राइस गिरेगा तो ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा। इससे ज़्यादा गिरने से पहले पहले ये सेल हो जाएगा, तो इससे आपको लॉस कम होगा। आप यहाँ पर कोई भी परसेंटेज सेट कर सकते हैं, फाइव, टेन, फिफ्टीन या एक परसेंट भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। दूसरा यहाँ पर है टारगेट। मान लीजिए कि आप चाहते हैं कि शेयर आपने परचेज किया है, लेकिन जैसे ही इसका टेन परसेंट प्राइस बढ़ जाए तो ये ऑटोमेटिकली सेल हो जाए, तो यहाँ पर आप टेन डालेंगे। अब इसका मतलब हो जाएगा कि शेयर परचेज होने के बाद जैसे इसका टेन परसेंट प्राइस बढ़ जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा। तो यहाँ से आप स्टॉप लॉस और टारगेट सेट कर सकते हैं। दोनों ही अच्छी चीज़ें हैं, लेकिन अभी हम इनको यहाँ पर अनचेक कर देंगे क्योंकि हमें मैनुअली यहाँ पर सेल करना है। इसके बाद आप बाई पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये जो शेयर है ये बाई हो चुका है। आप डैशबोर्ड में आएंगे तो यहाँ पर देखिए फंड भी हमारे अकाउंट से कट हो चुका है। अब ये शेयर हमें पहले तो मिलेगा पोजीशंस में। पोजीशन में हम आएंगे तो यहाँ पर देखिए हमारे पास एक शेयर ऐड हो चुका है और साथ ही यहाँ पर आप अपना लॉस और प्रॉफिट भी देख सकते हैं। आज पूरे दिन ये शेयर आपके पोजीशंस में रहेगा और नेक्स्ट डे ये होल्डिंग्स में आ जाएगा, जैसे कि यहाँ पर ये आ चुका है जो कि हमने कल परचेज किया था। शेयर को अगर आप सेल करना चाहते हैं तो आप यहाँ इसको चूज करेंगे जिसको भी आप सेल करना चाहते हैं, और जस्ट आप यहाँ एग्जिट पर क्लिक करेंगे, यहाँ टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और एग्जिट पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर ये सेल हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ये जो शेयर था ये सेल हो चुका है और डैशबोर्ड में यहाँ पर आप प्राइस भी देख सकते हैं ऐड हो चुका है। अगर आप शेयर को आज ही परचेज करके आज ही सेल करेंगे तो वो आपको पोजीशंस में मिल जाएगा। आप यहाँ पर इसको सिलेक्ट करके सेल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको एक दिन से ज़्यादा रखते हैं तभी आपको होल्डिंग्स में मिलेगा। और यहाँ पर सेल करने का एक अलग तरीका है जिसके लिए आप यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, एग्जिट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर भी देखिए आपको वही ऑप्शंस मिल जाएंगे, मार्केट और लिमिट। मार्केट पर आप क्लिक करेंगे तो जो अभी प्राइस चल रहा है इस पर ये सेल हो जाएगा। लेकिन अगर आप लिमिट चूज करेंगे तो यहाँ पर आप अपना प्राइस डाल सकते हैं जिस पर आप इसको सेल करना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं डाल देता हूँ सिक्सटीन हंड्रेड, तो इसका मतलब होगा कि जब भी इस शेयर का प्राइस हो जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड तो ये ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा। जैसे कि फिलहाल यहाँ पर मैं मार्केट चूज कर लेता हूँ क्योंकि मुझे मार्केट प्राइस पर ही सेल करना है। इसके बाद सेल पर क्लिक करेंगे, इसके बाद कंटिन्यू करेंगे। अब आपके पास एक टीपिन होना चाहिए। टीपिन आपको कहाँ फाइंड करना है, आप जाएंगे अपने ईमेल में, सीडीएस इंडिया आप यहाँ पर सर्च कर लेंगे और यहाँ पर आपको देखिए टीपिन फॉर ऑनलाइन, ये आपको demat account एक्टिवेट हो जाने के बाद ही मिल जाता है। आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देखिए ये है टीपिन। आप इसको यहाँ से कॉपी कर लीजिए, ये आपका टीपिन है। जब भी आप यहाँ पर होल्डिंग शेयर्स को सेल करेंगे तो आपको ये टीपिन डालना पड़ेगा। ये आपकी सिक्योरिटी के लिए है, क्योंकि पहले ऐसा होता था कि जो ब्रोकर होते थे वो आपके होल्डिंग शेयर्स को खुद ही सेल कर देते थे, इससे आपको लॉस होता था या आपके साथ फ्रॉड होता था।
लेकिन सीडीएस ने अब ऐसा कर दिया है कि आपको एक टी पिन दे दिया गया है, तो टी पिन से सिर्फ आप ही अपने शेयर को सेल कर सकते हैं। यहाँ पर फॉरगेट का ऑप्शन है, अगर आपको टी पिन नहीं मिला या आप भूल गए हैं तो आप यहाँ से दोबारा से भी जनरेट कर सकते हैं, आपके ईमेल पर आ जाएगा। लेकिन अगर आपके पास है, जैसे कि हमारे केस में हमारे पास है, तो यहाँ कंटिन्यू टू पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको टी पिन डाल देना है। जब आप Zerodha में एक demat account ओपन करते हैं तो उसमें एक पावर ऑफ अटॉर्नी भी होता है कि Zerodha आपके बिहाफ पर आपके शेयर्स को सेल कर सकता है। तो इसमें सीडीएस ने सिक्योरिटी के लिए कि आपके साथ कोई फ्रॉड ना हो, ये टी पिन जनरेट किया है जो कि सिर्फ आप ही के पास है। और आप यहाँ पर जब ये टी पिन डालेंगे तभी Zerodha आपके बिहाफ पर इस शेयर को सेल कर पाएगा, बिना आपकी मर्जी के, बिना आपके टी पिन के वो सेल नहीं कर पाएगा। तो यहाँ हम वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर देखिए ये ऑथराइज हो गया है। अब आप यहाँ सेल पर क्लिक करेंगे तो आपका जो शेयर था वो यहाँ पर सेल हो जाएगा। आप देख सकते हैं सेल यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। तो इस तरह से यहाँ पर दोनों अलग-अलग प्रोसेस हैं। अगर आप आज ही बाई करेंगे, आज ही सेल करेंगे तो पोजीशंस में मिल जाएगा। यहाँ पर आपको डायरेक्ट एग्जिट पर क्लिक कर देना है और ये सेल हो जाएगा। लेकिन अगर आप इसको होल्ड कर लेते हैं तो अगले दिन आपको होल्डिंग्स में मिलेगा और फिर आप यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, एग्जिट पर क्लिक करेंगे और यहाँ आप सेल पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर ये सेल हो जाएगा। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ टी पिन डालकर ऑथराइज करना होगा। अब हम यहाँ अपने डैशबोर्ड पर आ जाते हैं तो आप यहाँ पर देखिए हमारे पास टोटल अमाउंट आ चुका है three thousand three hundred seventy seven rupees. तो इस तरीके से आप यहाँ शेयर्स को बाई कर सकते हैं और सेल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं एक और शेयर बाई करूंगा, यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूं सुदर्शन। इसको मैं प्लस आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर अपनी वॉचिंग लिस्ट में ऐड कर सकता हूं। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका अच्छा रिटर्न है। तो यहाँ हम चार्ट पर क्लिक करके चार्ट भी देख सकते हैं इस तरीके से। और चार्ट में आप यहाँ पर कितने भी टाइम का देख सकते हैं, पिछले घंटे का, एक घंटे का, दो घंटे का, एक दिन का, एक हफ्ते का या फिर पूरे एक महीने का। तो जैसे कि हमें यहाँ पर सुदर्शन केमिकल इंडस्ट्रीज का एक शेयर परचेज करना है तो यहाँ हम सीधे बाई पर क्लिक करेंगे, यहाँ से चूज कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर मैं डाल देता हूँ टू शेयर्स मुझे बाई करने हैं मार्केट प्राइस पर। सेट लॉस यहाँ से आप सेट कर सकते हैं, टारगेट भी सेट कर सकते हैं, लेकिन मैं सीधे यहाँ पर बाई पर क्लिक कर देता हूँ। तो आप देखिए यहाँ पर दो शेयर बाई हो चुके हैं जो कि हमें यहाँ पोजीशंस में मिल जाएंगे। आप देखिए यहाँ पर सुदर्शन और ये टू शेयर्स हमारे पास अभी अवेलेबल है। इसी तरीके से सिप्ला है, जैसे कि मुझे सिप्ला का एक शेयर परचेज करना है तो यहाँ पर मैं बाय पर क्लिक करूंगा। इसमें भी यहाँ पर मैं सीएनसी चूज कर लूंगा। लेकिन अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करना चाहते हैं, सुबह को खरीदा शाम में बेच दिया, तब आप एमआईएस चूज करेंगे। क्वांटिटी डालेंगे, बाय पर क्लिक करेंगे, देखिए बाय हो गया। तो अभी हमारे पास तीन शेयर हो गए।
दो यहाँ पर सुदर्शन के और एक सिप्ला का। अभी भी हमारे पास यहाँ पर अमाउंट है तो यहाँ पर हम रिसर्च करने के बाद और भी शेयर्स परचेज करेंगे। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है शेयर रिसर्च करने का, कि जिस शेयर को भी हम परचेज कर रहे हैं पहले हम उसकी थोड़ी रिसर्च कर लें, कंपनी के बारे में जान लें, कंपनी क्या काम करती है, उस शेयर ने पिछले एक साल में, छः महीनों में, एक महीने में कितना रिटर्न दिया है, उसका ग्राफ क्या रहा है, ये सारी चीज़ें अगर हम पहले से ही रिसर्च करके चलेंगे तो हमें लॉस कम से कम होगा और बेनिफिट ज़्यादा से ज़्यादा होगा। रिसर्च करने के सबके अपने अपने तरीके होते हैं, इसके लिए काफ़ी डिटेल्स में जाना होता है, काफ़ी बारीकी से नज़र रखनी होती है और इसके लिए मैं पर्टिकुलर वीडियोस भी बनाऊंगा जिसमें मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा। लेकिन फिलहाल मैं आपको यहां पर बता देता हूं कि आप जो भी शेयर परचेज करना चाहते हैं उसकी थोड़ी रिसर्च आप कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले जिस कंपनी के शेयर भी आप परचेज करना चाहते हैं उसको आप यहां पर सर्च करेंगे। जैसे कि अगर हम रिलायंस इंडस्ट्रीज के बारे में जानना चाहें तो यहां पर सर्च करेंगे रिलायंस और यहां पर पहले प्लस आइकन पर क्लिक करके इसको हम अपनी वॉचिंग लिस्ट में ऐड कर लेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पर फाइव वॉचिंग लिस्ट है, आप यहाँ पर अलग-अलग कैटेगरीज के हिसाब से कंपनीज को लिस्ट कर सकते हैं नज़र रखने के लिए। अब यहाँ पर आपको थ्री डॉट मिलेंगे, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फंडामेंटल्स, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको शॉर्ट में इसके बारे में डिटेल्स मिल जाएगी, जैसे कि रिलायंस इंडस्ट्री क्या काम करती है। और साथ ही यहाँ पर इवेंट्स पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इसके काफ़ी सारे अपडेट्स मिल जाएंगे। स्मॉल केस पर क्लिक करेंगे तो स्मॉल केस से रिलेटेड आपको डिटेल्स मिल जाएगी। न्यूज़ पर क्लिक करेंगे तो इससे रिलेटेड काफ़ी सारी न्यूज़ आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज ने पिछले एक महीने में 1.62% का रिटर्न दिया है, जबकि पिछले एक साल में 20.31% का रिटर्न दिया है। अगर आपको और डिटेल्स में जाना है तो आप यहाँ सी डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप डिटेल्स में रिसर्च कर सकते हैं। यहाँ से आप फिल्टर कर सकते हैं one day, one week, one month, one year, five year. जैसे कि यहाँ पर हम वन वीक चूज कर लेते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पिछले एक हफ्ते में रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर का हाई प्राइस क्या रहा है, लो प्राइस क्या रहा है और कितना रिटर्न दिया है। वन मंथ अगर हम चूज करें तो फिर ये एक महीने का दिखाएगा, पिछले एक महीने में हाई वैल्यू क्या रही है, लो क्या रही है और साथ ही रिटर्न कितना दिया है। वन ईयर अगर हम चूज करें तो यहाँ पर आप पूरे एक साल के हिसाब से देख सकते हैं और अगर फाइव ईयर चूज करें तो आप यहाँ पूरे पांच साल का देख सकते हैं। जैसे कि पिछले पांच सालों में इसका लो प्राइस रहा है चार सौ पांच रुपए, हाई प्राइस रहा है सोलह सौ अट्ठारह रुपए और इसने पिछले पांच सालों में 261.86% का रिटर्न दिया है। मतलब कि अगर आप पांच साल पहले इस शेयर को परचेज करते तो इसका प्राइस था चार सौ पांच रुपए और आज इसका प्राइस हो चुका है सिक्सटीन हंड्रेड एटीन रुपीज। इसी तरीके से यहाँ पर आप मैक्स पर क्लिक करके और भी यहाँ पर डिटेल्स ले सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ फोरकास्ट पर क्लिक करेंगे तो आप और डिटेल्स में रिसर्च कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस शेयर का प्राइस ज्यादा से ज्यादा कितना नीचे जा सकता है और कितना हाई जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए इसका करंट प्राइस है फिफ्टीन हंड्रेड सेवेंटी टू रुपीज।
लेकिन ये 991 रुपीस तक हाई जा सकता है। और अगर लो की बात करें तो ये 1139 रुपीस तक लो में जा सकता है। तो मीडियम यहाँ पर इसका प्राइस रहेगा 1644 रुपीस। इन्हीं सब फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। तो यहाँ पर 76% यही सजेशन दिया गया है कि इन्वेस्टर इस स्टॉक को बाई कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर जाएंगे और यहाँ मार्केट मूड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप मार्केट का मूड देख सकते हैं कि अभी आपको मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर ये अभी एक्सट्रीम ग्रीड है, मतलब कि अभी आपको मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर यहाँ पर एक्सट्रीम फियर होगा तब आपको यहाँ पर डेफिनेटली इन्वेस्ट करना चाहिए, उसमें रिस्क के चांसेस काफ़ी कम होते हैं। लेकिन अभी कोरोना वायरस की वजह से मार्केट का जो मूड है वो एक्सट्रीम ग्रीड है, अभी आपको इन्वेस्ट करने से बचना चाहिए। तो अभी आप जिन शेयर्स में भी इन्वेस्ट करेंगे आपको काफ़ी अच्छे तरीके से सोच समझकर रिसर्च करके ही इन्वेस्ट करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि ये ऐसे ही रहेगा, बल्कि ये रोज़ चेंज होता है, तो रोज़ आप यहाँ पर मार्केट का मूड इंडेक्स चेक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर स्क्रीनर पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप कई तरीकों से फिल्टर कर सकते हैं, जैसे कि स्टॉक यूनिवर्स, इसमें आप यहाँ पर निफ्टी 50 चूज कर लीजिए तो आपके सामने निफ्टी 50 आ जाएंगे। यहाँ से आप सेक्टर वाइज इसको फिल्टर कर सकते हैं। सेक्टर पर क्लिक करेंगे तो जैसे कि यहाँ पर एनर्जी पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने सिर्फ वही कंपनीज आएंगी जो एनर्जी से रिलेटेड है। फाइनेंशियल पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने फाइनेंशियल कंपनीज भी आ जाएगी, जैसे कि बैंक्स। हेल्थ केयर अगर आप यहाँ पर चूज करेंगे तो आपके सामने हेल्थ केयर कंपनीज भी आ जाएगी। तो यहाँ पर आप फिल्टर कर सकते हैं बाय सेक्टर। इसके अलावा ऐड फिल्टर पर क्लिक करके यहाँ पर आप और भी फिल्टर कर सकते हैं, जैसे कि किसी भी कंपनी का अगर आप रिटर्न देखना चाहते हैं तो आप उसको फिल्टर कर सकते हैं वन डे से वन मंथ। जैसे कि यहाँ पर हमें HDFC bank का देखना है तो हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछले एक महीने में HDFC bank के शेयर्स ने 6.76% का रिटर्न दिया है। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप और भी डिटेल्स में यहाँ पर देख सकते हैं। आप one week, one month, one year और फाइव ईयर के हिसाब से यहाँ पर इसको फिल्टर कर सकते हैं। और साथ ही फोरकास्ट में आप देख सकते हैं कि HDFC bank limited का जो शेयर प्राइस है वो ज़्यादा से ज़्यादा कितना हाई रहेगा और कितना लो तक जा सकता है। जैसे कि लो में ये सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ तक जा सकता है और हाई में ये फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ तक जा सकता है। इस स्टॉक को बाई करना चाहिए या नहीं, तो 94% यहाँ पर सजेशन दिया गया है कि इन्वेस्टर इस स्टॉक को बाई कर सकते हैं। इसी तरीके से फार्मास्यूटिकल में यहाँ पर सिप्ला लिमिटेड है, तो सिप्ला लिमिटेड का यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछले एक महीने में 8.62% का यहाँ पर इसने रिटर्न दिया है और पिछले एक साल में 15.94% का इसने रिटर्न दिया है। कोरोना वायरस की वजह से जहां ज्यादातर कंपनीज के शेयर प्राइस गिरे हैं, तो वहीं जो फार्मास्यूटिकल्स कंपनीज है, हेल्थ केयर से रिलेटेड कंपनीज है, उनके शेयर्स में एक जबरदस्त उछाल देखने को मिला है। जैसे कि यहाँ पर आप सिप्ला लिमिटेड का ही देख सकते हैं कि पिछले एक महीने में 62% का इसने रिटर्न दिया है। डिटेल्स में जानने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पूरी डिटेल्स मिल जाएगी कि पिछले एक दिन में क्या ग्राफ रहा है, एक हफ्ते का क्या ग्राफ रहा है, एक महीने का, और साथ ही यहाँ पर आप पूरे एक साल का भी देख सकते हैं। किसी भी कंपनी को आप सीधे यहाँ से भी सर्च कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ सुदर्शन केमिकल इंडस्ट्रीज, तो आप यहाँ पर इसको भी देख सकते हैं। अगर मैं वन वीक चूज करूँ तो पिछले एक हफ्ते में इसने 3.15% का रिटर्न दिया है। और अगर यहाँ पर मैं वन ईयर चूज कर लूँ तो आप देखिए 23.53% का रिटर्न इस इंडस्ट्री ने यहाँ पर दिया है। फोरकास्ट पर क्लिक करके आप नीचे आएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैक्सिमम इसका प्राइस कितना जा सकता है और मीडियम क्या रहेगा और लो में कितना जा सकता है। तो यहाँ पर ये बाई करने के लिए एक बेहतरीन शेयर है। जैसे कि अगर आप इसको अभी बाई करेंगे तो इसका प्राइस है फोर हंड्रेड रुपीज और ये मैक्सिमम जा सकता है फाइव हंड्रेड सेवेंटी रुपीज, मीडियम रहेगा फाइव हंड्रेड और लो में अगर ये जाएगा तो फोर हंड्रेड एट्टी रुपीज तक ही जाएगा, इससे नीचे नहीं जाएगा। मतलब कि इसमें आपको बिल्कुल भी लॉस होने के चांसेस नहीं है, क्योंकि आप फोर हंड्रेड रुपीज़ पर परचेस करेंगे तो ये लो भी अगर जाएगा तो फोर हंड्रेड एट्टी तक जाएगा, इससे नीचे नहीं जाएगा, तब भी आप फायदे में ही रहेंगे। तो इस तरीके से किसी भी शेयर को बाय करने से पहले यहीं पर आप उसकी रिसर्च भी कर सकते हैं। रिसर्च करना किसी भी शेयर को बाय करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप ऐसे ही अंधाधुंध किसी भी शेयर को परचेस कर लेंगे तो आपका लक है कि आपको उसमें बेनिफिट हो जाए, लेकिन मैक्सिमम केसेस में आपको लॉस ही उठाना पड़ता है। तो पहले जिस शेयर को भी आप परचेस करना चाहते हैं आप उसकी रिसर्च करिए, उसके बाद ही आप उसको बाय करिए। सो I hope कि अब आप समझ गए होंगे कि share market क्या होता है, share market में पैसे कैसे कमाए जाते हैं, demat account कैसे ओपन किया जाता है, शेयर कैसे खरीदे जाते हैं, शेयर कैसे बेचे जाते हैं और शेयर की रिसर्च कैसे की जाती है। ये सारी चीजें आप इस video में सही तरीके से समझ गए होंगे। सो I hope कि वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है या आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके अलावा आप हमारा टेलीग्राम चैनल Ishan मॉनिटर भी ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर मैं आपको कुछ लेटेस्ट इंफॉर्मेशन देता रहूंगा कि आज आपको कौन सा शेयर परचेज करना है।